हेलो इंजीनियर्स, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। मेरे प्यारे बच्चों को नमस्कार, मैं आरके मिश्रा engineers adda पे स्वागत करता हूं। SSC JE 2024 mechanical engineering के बच्चे ये सोच रहे होंगे प्रीवियस ईयर में कट ऑफ कितना गया। बच्चों मैं ज़्यादा पुराना कट ऑफ डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि रिसेंट 2022 और 23 का ही डिस्कस करूंगा, क्योंकि 2022 और 23 के पहले की सारी चीज़ें अलग थी और 2022-23 के बाद सब कुछ बदल गया है। तो मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। और यहाँ पे एक सबसे ज़्यादा देख रहे हैं मैकेनिकल के लिए how to score 160 plus marks root level से लेकर के मास्टर प्लान इंजीनियर्स के लिए डिस्कस करूंगा। तो बच्चों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है, शुरू से लेकर अंत देखिएगा। अगर आपको SSC JE में सिलेक्शन चाहिए, आपकी ब्रांच मैकेनिकल है, तो बिना इस वीडियो के आप हमेशा अपने आप को अधूरा मानेंगे। इसलिए मेरी कोशिश यही रहती है कि बच्चों आप लोगों को इंफॉर्मेशन बेस्ट टू बेस्ट दिया जाए। और मेरी रेगुलर क्लास engineers adda पे आप सब लोगों का सिलेक्शन वॉरियर्स हो शाम को 6 बजे होता है, जहां पे ग्राफिक और एनिमेशंस के साथ साथ एक क्वेश्चंस के मल्टी डायमेंशनल एस्पेक्ट हम लोग डिस्कस करते हैं। तो आप सबको जरूर आना चाहिए, उस टाइम पे लाइव आना चाहिए। आप सुनो, एक चीज मैं आपको और बता दूं, होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं सारे मैकेनिकल इंजीनियर्स को। और देश के सभी बच्चों की डिमांड आ रही थी सर होली पे कुछ स्पेशल गिफ्ट दीजिए, तो आज का सबसे सरप्राइजिंग गिफ्ट है बेटा मैकेनिकल महापेक लूट लो, एकदम लोवेस्ट प्राइस पे है, डबल वैलिडिटी के साथ साथ अठारह सौ रुपए में दो साल का सब्सक्रिप्शन, जिसमें SSC JE के बैच, आरआरबी JE का, एएलपी का, टेक्नीशियन का, जितने भी सारे बैचेस दो साल के लिए आएंगे वो सारे बैचेस मिल जाएंगे। और ज्वाइन करते समय कूपन कोड ऑलवेज जो यूज करना है वाई दो सौ एक, मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए वाई दो सौ एक। चलो, क्योंकि उससे क्या होगा, एक प्रॉपर मेंटरशिप में रहोगे और आप मेरे साथ कनेक्टेड भी रहोगे, और सबसे इससे ज्यादा किसी कोड से डिस्काउंट भी नहीं है। ठीक है, चलो let's start the video. तो वीडियो शुरू करने के पहले सब लोग लाइक कर दो फटाफट, सब लोग लाइक कर दो। तो यहाँ पे है कि देखो यार, SSC JE का जो 2023 का इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल आपको भी पता है कंबाइंड कट ऑफ जाता है, हर कैटेगरी का कट ऑफ 130-31 है। मतलब इतना तो मुझे पता चल गया कि मैकेनिकल और टोटल 2073 लोगों ने क्वालिफाइड किया था कि भाई अगर इतना कट ऑफ जा रहा है तो हमें टारगेट कितने का लेना चाहिए। क्या 140 का कट ऑफ लेना चाहिए? 140 का। हम ये बोलूं कि how to score 140 plus, मेरे भाई अगर 140 प्लस का टारगेट लोगे तो आपका बाउंड्री लाइन पे रह सकते हो आप। समझ रहे हो कि नहीं मैं क्या कहना चाह रहा हूं? आप टारगेट लो 160 का, उसके बाद आपकी एक्यूरेसी, जो इसको एक्यूरेसी बोलते हैं, करीब 95% 90% होना चाहिए, तब जाकर के आप, और सिर्फ आपको सीबीटी 1 निकालना है या दोनों निकाल करके अच्छे डिपार्टमेंट में जाना है। तो बच्चों मैं आपको बोलूंगा कि 160-65 का टारगेट अगर जबरदस्त तरीके से लोगे तो मुझे लग रहा है कि आप लोग 155 150 स्कोर कर पाओगे और वो आपको अपना बेस्ट मार्क्स बनाएगा। अब यहां पे देखो, मैं अगर बात करूं तो नॉन टेक टेक्निकल में देखो 80 प्लस ला सकते हो, कैसे मैं आपको बताऊंगा, और इसमें भी हमारा आपको 80 प्लस ला सकते हो, कैसे मैं आपको बताऊंगा, चिंता मत करो, पूरा वीडियो देखना जरूर आप लोग। अब देखो ये आपको 2022 में आपको थोड़ा सा कट ऑफ कम गया, लेकिन मैं बोलूंगा कि 2023 में 24 में अगेन हो सकता है थोड़ा ज्यादा जाए, इसलिए अपनी जबरदस्त रणनीति बनाओ। देखो यार, अब मैं बात करूंगा 160 नंबर लाने के लिए, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि एक देखो होता है ना, मैं बोल दूं वो नाइंसाफी हो जाएगा, थोड़ा सा स्ट्रैटेजिक अप्रोच अपनाना पड़ेगा, नेक्स्ट लेवल का अप्रोच, कुछ सेट ऑफ रूल्स अपने लाइफ में लाना पड़ेगा। अगर आप नहीं ला रहे हैं तो लाइए जरूर। आज मैं सीपीआर टेक्निक की बात नहीं करूंगा, हर एक बच्चे को पता है पढ़ने का जो बेस्ट मेथड होता है सीपीआर। अगर आप वीडियो के नीचे कमेंट करोगे ना, और ये वो मेथड है जिससे आपका सिलेक्शन दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं है कि रोक दे, मात्र छह महीने में आपका सिलेक्शन होगा उसमें देखो। लेकिन आज मैं बात करूंगा एक हमारा जो 160 प्लस जाने वाले बच्चे के पास क्या क्या होता है। तो देखो बेटा, सबसे पहले आप जिस SSC JE के एग्जामिनेशंस के पैटर्न को समझो, समझो उसके मार्किंग स्कीम को क्या होगा। और आप जब किसी गोल के लिए करते हैं ना तो उसमें डिसाइड करना पड़ेगा पहले से कि यार हम रीजनिंग के लिए कितना टाइम देंगे, यानी जीए के लिए कितना टाइम देंगे। तो मुझे लग रहा है कि आइडियली रीजनिंग जब एग्जाम में अपीयर होंगे तो मुझे लग रहा है कि 30 मिनट, जीए के लिए 10 से 15 मिनट, बाकी रेस्ट ऑफ द टाइम आप अपने टेक्निकल के लिए दीजिए। तो अब इस थॉट प्रोसेस से जब आप अपनी पढ़ाई करोगे तो जब भी मॉक दोगे, जब भी आप टेस्ट दोगे तो उतना ही टाइम एलोकेट करोगे। तो इससे आपको टाइम मैनेजमेंट का पहले से आइडिया होगा अबाउट टू एग्जामिनेशन पैटर्न। शुरू से लेकर अंत तक वीडियो देखिएगा, बहुत ही मजेदार मजेदार वीडियो है, मैं आपको बता रहा हूं। फिर उसके बाद सिलेबस की मास्टरी हमें करनी पड़ेगी बेटा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो एग्जाम देने जाते हैं ना, उसमें 80% लोग सिलेबस की मास्टरी नहीं किए होते हैं, पीएचडी नहीं किए होते हैं, नहीं पता होता है पूरा एग्जैक्ट सिलेबस, सही से उनके पास डिकोडिंग नहीं होती है, एनालिसिस नहीं होती है। This video is for you guys. फिर उसके बाद ये भी बहुत जरूरी होता है उस सिलेबस में इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है, कौन कौन सा एरिया है जहां पे हमारा स्ट्रांग है कमांड, जहां पे हमारा कमजोर कमांड है। या बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका अभी बिगिनर है तो भाई ऑब्वियस बात है सब कुछ जीरो लेवल पे होगा। तो आपको सबको मैं बताने वाला हूं ये सारा चीज, और हमें वो चीजों को इंप्रूव करना है। नेक्स्ट बहुत जरूरी है मेरे प्यारे बच्चों, टाइम मैनेजमेंट। और टाइम मैनेजमेंट में देखो एक चीज याद रखना, हमें अपनी पूरी पढ़ाई को तीन, तीन पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। हमें अपना 10 घंटे पढ़ रहे हैं तो 3 से 4 घंटे प्रैक्टिस पे, 3 से 4 घंटे आप अपने कॉन्सेप्ट पे दे दो, 3 से 4 घंटे हमें रिवीजन पे दे दो भाई, 3 से 4 घंटे हमारा रिवीजन कर दो। और during the preparation and during the actual exam. और यही चीज देखो एग्जाम हॉल में भी हमें करना पड़ेगा, प्रिपरेशंस में भी टाइम मैनेजमेंट, एग्जाम हॉल में भी टाइम मैनेजमेंट। मैं हमेशा बोलता हूं मेरे प्यारे बच्चों, एग्जाम हॉल में हमेशा फर्स्ट आसान one E two M three T method use किया करो। पहले राउंड में इजी क्वेश्चन, सेकंड राउंड में मॉडरेट, थर्ड राउंड में टफ क्वेश्चन। फिर उसके बाद प्रीवियस ईयर पेपर, प्रीवियस ईयर पेपर एक बहुत बड़ा हथियार होता है। बहुत सारे बच्चे सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर पे डिपेंडेंट होते हैं या फिर वो प्रीवियस ईयर पेपर को नहीं लगाते हैं। मैं आपको बताऊं, पूरे पेपर में किसी भी एग्जाम को देने जा रहा, अगर आपके पास आपने प्रीवियस ईयर नहीं सॉल्व किया तो कुछ नहीं किया, थर्टी परसेंट क्वेश्चंस वहां से रिपीट होते हैं, डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो भाई अगर हम टारगेट कर रहे हैं एक सौ साठ नंबर में, तो हमारा चालीस पचास क्वेश्चंस तो प्रीवियस ईयर से ही आएगा ना, तो क्यों ना हम प्रीवियस ईयर को हथियार बनाएं। फिर उसके बाद मॉक टेस्ट, आज के दौर में जो चल रहा है कि बच्चों आप अपने आप को जज नहीं करते हो। सच में अगर आपको एक सौ साठ मार्क्स से ज्यादा लाना है ना, तो आपको मॉक टेस्ट में जाना पड़ेगा। रेगुलर आपको सब्जेक्ट वाला मॉक टेस्ट, हर सब्जेक्ट के एंड में उस सब्जेक्ट के तीन चार मॉक टेस्ट, और पूरा सब्जेक्ट जब कंप्लीट हो जाए तो पूरा entire mock test all India level पे अपनी स्पीड, एक्यूरेसी, टाइम मैनेजमेंट, कहां पे हम स्ट्रांग कर रहे हैं, कहां से हम लैक कर रहे हैं, उन सारी चीजों को। और देखो मॉक टेस्ट देने के बाद सेल्फ इवेल्युएशन बहुत जरूरी है। क्यों? अगर मॉक टेस्ट दे रहे हैं और हमें यही नहीं पता चल रहा कि ये वाला पोर्शन स्ट्रांग है, ये वाला पोर्शन वीक है, तो क्या ही मतलब है यार। तो यहाँ पे मॉक टेस्ट देना बहुत जरूरी है। अगर टारगेट बड़ा कर रहे हैं तो आपको स्ट्रेटेजिक वे में चलना पड़ेगा। मैंने हमेशा बोला है बेटा कि रिवीजन बहुत जरूरी है। मैंने अपने पूरे स्टडी को तीन पार्ट में डिवाइड करने के लिए बोला है। तो बच्चों रिवीजन बहुत जरूरी है। रिवीजन कोशिश करिए डेली करिए, और किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ रहे हो तो रिवीजन का बेस्ट तरीका है कि एक सब्जेक्ट को अगर पंद्रह दिन स्टार्ट किए, पंद्रह दिन में कंप्लीट करना है ऑनलाइन या ऑफलाइन, किसी भी कोचिंग से या सेल्फ स्टडी से, तो जब भी आप पढ़ाई कर रहे हो तो ऐसे करो। आज पहला दिन पढ़ा, पहला चैप्टर रिवाइज करो। दूसरा दिन जब आप पढ़ रहे हैं तो पहला दूसरा दोनों करो। तीसरा दिन पढ़ रहे हैं तो पहला दूसरा तीसरा करो। चौथा दिन पढ़ रहे हो तो पहला दूसरा तीसरा चौथा करो। उसी तरह से अगर पंद्रहवें दिन में अगर आप कंप्लीट, तो एक से लेके इतना तक करो, जिससे हर एक चैप्टर की रिवीजन की फ्रिक्वेंसी मल्टीपल टाइम्स हो। और देखना पंद्रहवें दिन आप जब रिवीजन करोगे ना, स्टार्टिंग के चैप्टर्स को यूं पलट दोगे और आपको सब याद हो जाएगा, रिकॉल हो जाएगा, क्योंकि उसकी रिवीजन की फ्रिक्वेंसी बहुत ज्यादा है। तो रिवीजन हमेशा ऐसे ही किया जाता है, ठीक है, लेकिन करना पड़ेगा। और ऑलवेज अपडेटेड रहो आप अपने एग्जामिनेशंस के से रिलेटेड। और मुझे पता है अपडेटेड के लिए हम खुद हैं, आप लोगों को अपडेट करते रहेंगे। और एक चीज सबसे ज्यादा जरूरी होता है मेरे प्यारे बच्चों कि मतलब जो मैं मानता हूं यार, जो मेरा मानना होता है यार, मेरा मानना होता है कि बेटा जब प्रिपरेशंस में पॉजिटिव माइंडसेट का रहना बहुत जरूरी है। अगर आपके पास पॉजिटिव माइंडसेट नहीं है तो फिर सब कुछ बेकार है। अपने आप को मोटिवेटेड रखना, अपने आप को मतलब कि बाहरी डिस्ट्रक्शन से दूर रखना पड़ता है। लोग आपको ताने मारेंगे, उन ताने मारने वालों को मुंह तोड़ जवाब देना है सिलेक्शन में करके।
और सिलेक्शन लेने के लिए हमें एक चीज़ है कि कुछ महीनों तक के लिए एक अच्छे एनवायरनमेंट में रह करके अपनी पढ़ाई करना है। जो लोग ताने मार रहे हैं ना, कल को वही बोलेंगे यार तुम्हारे पर भरोसा था, तुम बहुत मेहनत कर रहे थे, तुम्हारा सिलेक्शन तो होना तय था। उनका नजरिया गिरगिट की तरह बदलेगा, लेकिन अपने आप को पॉजिटिव। और सबसे ज्यादा जरूरी होता है बेटा कि एक चीज मैं मानता हूं, बेटर गाइडेंस का बहुत जरूरी होता है। जैसे एक होता है ना कि हम एक अच्छे गाइडेंस में अगर पढ़ाई करेंगे तो हमारा सिलेक्शन भी अच्छा हो जाएगा। मैं अगर आप फॉर एग्जांपल मैं बोलूँ कि मैं खुद ही पी एस यू क्वालिफाइड हूँ, मैं खुद ही गेट टॉपर रह चुका हूँ बेटा। ऐसा एसएससी या स्टेट लेवल में कोई ऐसा डिपार्टमेंट्स नहीं है, ऑनेस्टली टच बता रहा हूँ बेटा, मैं कभी ज़िंदगी में झूठ बोलने वाला काम नहीं किया। तो मैंने हमेशा बच्चों को बोला है कि आप अगर सिलेक्शन लेना चाहते हैं ना तो उन टीचरों से पढ़ो जो ऑलरेडी बच्चों को सिलेक्शन दिला चुके हैं और 2013 से सिलेक्शन दिला रहा हूँ, लगातार हो रहे हैं, मैं उसका डंका नहीं पीटता हूँ बेटा। बच्चे सेलेक्ट होते हैं, बच्चों से बात करते हैं और हम उसमें मार्केटिंग वाला काम नहीं करते, ये ऑलवेज याद रखना। तो एक बेटर मेंटरशिप, एक बेटर मेंटर के साथ कोचिंग हो, टीचर्स हो, ऑफलाइन ऑनलाइन, कहीं भी उनके टच में रहो। जैसे आप लोग जब भी हम लोगों से, बहुत सारे बच्चे हमारे ही कोचिंग में पढ़ते हैं तो हमारे से पर्सनली टच में हमारा नंबर होता है बच्चों के पास, हमसे उन कोई डाउट होता है तो वो हमसे पूछ सकते हैं, बात कर सकते हैं। उनको हम पढ़ाई के साथ साथ पर्सनल लेवल पे कोई चैलेंज आता है वो भी सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि यार हम जब एक इसी दुनिया में हैं और हमारा और आपका एक बेटर संबंध नहीं रहा तो क्या फायदा। ये कोर्स से सारी चीज़ें देखो बच्चे, आपको, आप स्टूडेंट्स हो, आप यूकेजी एलकेजी में पढ़े होंगे कोचिंग, आप टेंथ में पढ़े होंगे कोचिंग, ट्वेल्थ में पढ़े होंगे, बीटेक में पढ़े होंगे, डिप्लोमा, कोचिंग या क्लासेस तो आपको करनी होती है। और जहां भी आपने पढ़ा है वहां पे कुछ ना कुछ पैसा ही पे किया होगा। कहीं तो ऐसा नहीं हुआ ना बेटा कि आप लोगों को फ्री में पढ़ा दिया गया। तो फिर जब हम आपको अभी डिप्लोमा के बाद या बीटेक के बाद प्रिपरेशंस करा रहे हैं, वहां भी चार्ज करते हैं। लेकिन इतना ऑनेस्टली बता रहा हूं दोस्तों, यूकेजी एलकेजी के मास्टर जो कोचिंग पढ़ा रहे हैं पर महीने बारह से तेरह सौ रुपया चार्ज करते हैं आज के दौर में। और हम लोग तो दो दो साल आप लोगों को लगातार पढ़ा रहे हैं और चार्ज कितना कर रहे हैं, सत्रह सौ अठारह सौ रुपया, और वो भी आपकी नौकरी के लिए, वहां पे सिर्फ आपको पास कराने के लिए, और यहाँ पे आपकी जिंदगी का एंड गोल अचीव कराने के लिए। तो मुझे नहीं लगता कि एक समझदार बच्चे को इससे कोई दिक्कत होगी, तो याद रखना। तो ये एक मुझे लगता है कि प्रॉपर गाइडेंस देते चलो, और मुझे भरोसा है कि आप लोग जल्दी सिलेक्शन लोगे एक दिन, ठीक है। तो आज का वीडियो आपको पूरी तरह से डेडिकेटेड था। तो मुझे लग रहा है कि ये सारा चीज करके अच्छा खासा 160 प्लस स्कोर कर सकते हो। देखो मैं आपको बताऊं, टेक्निकल में कोशिश करो, मैंने आपको बोला ना कि आप पहले तो ये टेक्निकल में करो भाई, SSC JE के लिए जा रहे हो मेरे प्यारे बच्चों, तो बहुत ज़रूरी है कि ये मैकेनिकल में सबसे ज़्यादा आप आईसी, आईसी को पावरफुल हथियार बनाओ, फ्लूइड मैकेनिक्स को, और यहाँ पे थर्मल को, और उसके बाद आरएसी पावर प्लांट, ये सारा सब्जेक्ट आप बहुत ज़बरदस्त, क्योंकि 80% सवाल यहीं से आ रहे हैं, तो कोशिश करो कि इन सब्जेक्टों से एक भी क्वेश्चन छूटे ना। बाकी नॉन टेक्निकल में देखो, मैं आपको बता दूं, जीए में कोशिश ये करो भाई करंट अफेयर से 10 से 15 क्वेश्चन आना है, इसको फुल स्कोर करना है। फिर उसके बाद पॉलिटी से हमें पता है, पॉलिटी से 5 से 6 क्वेश्चन आना है, इसको फुल स्कोर करना है। फिर साइंस से हमें पता है कि पंद्रह पूरा 12 से 15 क्वेश्चन, तो इसको पूरा स्कोर करना है। फिर उसके बाद हमें मॉडर्न हिस्ट्री से 4 से 5 क्वेश्चन, इसको पूरा स्कोर करना है। तो जीए से हमारा टारगेट होना चाहिए कि 30 नंबर एनी how आए। बाकी सब्जेक्ट को टाइम मिले तैयार करो। बाकी रीजनिंग तो भाई अगर आप, जैसे मैंने आपको बताया ना, डेली प्रैक्टिस कर रहे हो ना एक PYQ with mock test format में, आपका 50 में 45 कहीं नहीं गया है। 50 में 45 इधर, 45 इधर, 30 75 80 हो गया अपना टारगेट। तो बस लग जाओ यार, ठीक है। तो लेकिन लिस्ट आउट करो। और एक चीज याद रखना, अगर आप मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं और एक कोचिंग एक मेंटरशिप देख रहे हैं तो आप आज जरूर आपका सपना पूरा होगा, क्योंकि मैकेनिकल के महापैक में वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में या अड्डा पे सर्च कर लेना, वेबसाइट पे, गूगल पे अड्डा 247। और यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले जैसे कि मैंने सर्च किया अड्डा 247, तो यहाँ पे मैं सर्च बॉक्स में डालूंगा अड्डा 247। जैसे ही अड्डा 24 पहली वेबसाइट इस तरह से ओपन होकर आएगी। इसमें आपको ऑल कोर्सेज में जाना है मेरे प्यारे बच्चे, एक सेकेंड रुक जाना। इसमें जैसे आओगे ए जे में जाना है, फिर उसके बाद मैकेनिकल में जाना है। और आपकी ब्रांच अगर मैकेनिकल है मैकेनिकल में जाओ, सिविल है सिविल, लेकिन this video is for mechanical. Course join करने का प्रोसीजर आपका वही है। तो यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों व्यू ऑफर में जाकर के आप एक बार देख लेना, क्योंकि अभी 8000 का दिखा रहा है, ये कोर्स आपको 1700 में हो जाएगा, सत्रह साढ़े सत्रह सौ में। यहाँ पे कूपन कोड बच्चे गलत लगा लेते हो, आप लोगों को जेन्युइन सलाह दूं, इस कोड के अलावा कोई और कोड लगाना भी मत, क्योंकि आपको एडमिशन तो हो जाएगा, प्रॉपर गाइडेंस और मेंटरशिप नहीं मिलेगी, और इससे ज्यादा डिस्काउंट किसी कोड से भी नहीं है। तो कोशिश करना बेटा इसी कोड से ऑलवेज ज्वाइन करना है। तो ये देखो यहाँ पे 2 साल का महापैक अठारह सौ पच्चीस रुपए में 79%, एक परसेंट एडिशनल ऑफ कर सकते हो बेटा आप लोग। कैसे? ऐप पे। तो अगर आपके पास अड्डा का ऐप नहीं होगा तो जरूर कर लेना, ये चीज याद रखना, ठीक है। तो कूपन कोड ऑलवेज याद रखना, ये डिस्काउंट कूपन कोड आपका ये है। और यहाँ पे देखो अठारह सौ वेबसाइट से अठारह सौ पच्चीस रुपये, ऐप से सत्रह सौ पच्चीस रुपये के आसपास। तो जाओ, आज ये होली के शुभ अवसर पे ये इतना बड़ा आपको इनाम दिया जा रहा है, तो उसका फायदा उठाओ यार। थोड़ा सा वीडियो बड़ा हुआ, लेकिन मुझे लगा कि आपको इंटायर इंफॉर्मेशन डिस्कस करना चाहिए, तो मैंने डिस्कस कर लिया। तो जय हिंद साथियों, और कोई कंफ्यूजन हो वीडियो के नीचे कमेंट में बता देना, मैं आपकी पूरी सहायता करने के लिए तैयार हूं।